75 साल में पहली बार स्वदेशी तोप से सलामी, एक मिनट में दाग सकती है 5 गोले। पीएम ने कहा, सुनने को तरस गए थे कान। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ जूही सिंह। आज बात करेंगे उस खबर की जिसे पूरे देश को सुनना और देखना चाहिए, क्योंकि तिरंगे की शान में पहली बार शामिल हुई स्वदेशी तोप। इस तोप को देखकर आपका भी सिर गर्व से ऊंचा हो जाएगा, क्योंकि सेना की क्षमता को बढ़ाएगी ये स्वदेशी तोप। क्या है इसकी क्षमता और किसने बनाई ये तोप? तो हर बार की तरह 15 अगस्त के दिन लाल किले पर 21 तोपों की सलामी दी गई। मगर क्या आप जानते हैं, इस बार देश के इतिहास में वो हुआ जो अभी तक नहीं हुआ था, क्योंकि 21 topo ki salami में पहली बार स्वदेशी तोप का इस्तेमाल हुआ, जिसका नाम है ATAGS Howitzer, यानी कि advance to artillery gun system. DRDO ने इन तोप को डिजाइन और डेवलप किया है। Independence Day की तरह ही तोपों की सलामी गणतंत्र दिवस के दिन भी दी जाती है। सलामी के बाद पीएम नरेंद्र मोदी ने इसे आत्मनिर्भर भारत का उदाहरण बताया। उन्होंने कहा कि आज जो 75 साल बाद आपने आवाज सुनी है, वह सुनने के लिए हमारे कान तरस गए थे, लेकिन आज़ादी के 75 साल बाद हमें वह सुनाई दी है। पहली बार लाल किले से तिरंगे को सलामी देने का काम मेड इन India तोप ने किया है। ऐसा कोई भी हिंदुस्तानी नहीं होगा जिसे इस आवाज ने ताकत नहीं दी होगी, और इसलिए आर्मी सेना के जवानों का दिल से अभिनंदन करना चाहता हूं। मेरी आत्मनिर्भरता की बात को साहस के रूप में सेना के जवानों ने जिस जिम्मेदारी के साथ अपने कंधों पर लिया है, इसके लिए मैं उन्हें जितना भी सलाम करूं कम है। इस साल के आज़ादी के जश्न में 2 ATAGS Howitzer ने हिस्सा लिया, लेकिन क्या आप इस तोप की ताकत और क्षमता जानते हैं? चलिए वो भी जान लीजिए। दरअसल लंबी रेंज की कैटेगरी के तोपों के लिए Howitzer शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। इसे DRDO ने पुणे स्थित ARDE के साथ मिलकर डेवलप किया है। 21 topo ki salami किए जाने के पहले इस तोप का परीक्षण भी किया गया था। यह काफी बेहतर किस्म की गन है। इसमें ऑटोमेटिक कमांड और कंट्रोल सिस्टम, रात में फायरिंग क्षमता के अतिरिक्त पावर मोड जैसे फीचर्स भी हैं। इसमें ऑटोमेटिक कमांड कंट्रोल सिस्टम से रात में फायरिंग क्षमता, अतिरिक्त पावर मोड जैसे फीचर्स भी हैं। वहीं अगर फायरिंग रेंज की बात करें तो यह 48 किलोमीटर है।
वैसे तो पहली बार जुलाई 2016 में बालासोर में इसका परीक्षण किया गया था। इसके बाद अगस्त 2017 में पोखरण फील्ड फायरिंग में ATAGS ने लगभग 48 किलोमीटर के रेंज को पूरा किया। वहीं बाद में भी अलग अलग क्षेत्रों और मौसम में भी इसका ट्रायल किया गया। वैसे तो साल 2020 के सितंबर महीने में पोखरण में ट्रायल के दौरान यह दुर्घटना का शिकार हो गया था। दरअसल परीक्षण के दौरान बैरल फट गया। हालांकि DRDO ने बाद में जांच का आदेश दिया था। खैर, इस बार 21 तोपों की गूंज देश के लिए गर्व के क्षण को दोगुना कर रही है।
तो है ना ये बेमिसाल। वैसे हाँ, एक बात और, आर्मी में शामिल किए जाने से पहले डायरेक्टरी जनरल क्वालिटी अश्योरेंस यानी कि DGQA की तरफ से फिलहाल इन तोपों की क्वालिटी की जांच की जा रही है। सशस्त्र बलों को सप्लाई होने वाली हर तरह के हथियारों और उपकरणों की जांच करने वाली यह एक नोडल एजेंसी है। अभी के लिए मेरे साथ बस इतना ही। देखते रहिए news world india.